Hello my friends, welcome to B EduCare. So finally law 5 years को लेकर last chance. Yes guys, law 5 years top colleges आप टारगेट कर रहे हो। इंस्टीट्यूट लेवल राउंड की जो कॉलेज Wise Merit List है दैट हैज बीन पब्लिश। और अब आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि नोटिस नंबर 4 इसे गो थ्रू कर लो। क्या कहती है ये पर्टिकुलर नोटिस, किसे admission मिलेगा, जो मेरिट लिस्ट में है उन्हें या जो मेरिट लिस्ट में नहीं है, मेरिट लिस्ट में बहुत दूर है, क्या उनके चांसेस है या नहीं, इन डिटेल बात करने वाले हैं गाइस, ठीक है। सो नोटिस को लेकर तो मैंने वीडियो बना दिया है, राइट। अब देखो गाइस, यहां आ जाओ, आपको फर्स्ट ऑफ ऑल चेक करना है मेरिट लिस्ट। उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में वैकेंसी कितनी थी वो वैकेंसी भी देख सकते हो। जैसे कि अगर मैं एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट की वैकेंसी देखूं, क्या मैं उसकी मेरिट लिस्ट में हूं या नहीं। देखो गाइज, आपने अगर 10 कॉलेजेस के नाम दिए रहेंगे, 10 के 10 कॉलेजेस की मेरिट लिस्ट में आप रहोगे। फर्क इतना है, आपका जो प्लेस है वो ऊपर नीचे हो सकता है। जैसे कि अदर देन maharashtra के लिए सिर्फ एक सीट है जीएलसी में, maharashtra स्टेट को लेकर 3+1, ठीक है। अब हम देखते हैं कि भाई मेरिट लिस्ट में कितने कैंडिडेट आए। सो मेरिट लिस्ट मैंने ओपन कर ली, यहां मैं आ गया, कॉलेज सेलेक्ट कर लूंगा, ठीक है। शो मेरिट लिस्ट। अब मेरिट लिस्ट में बहुत सारे कैंडिडेट हैं, बहुत सारे। ये मैं एक दो नाम से आपको बताऊंगा कि हर कॉलेज की मेरिट लिस्ट में कैसे इनका नाम है। देखो ये 125 उन्होंने स्कोर किया है, हिमांशु कुमार ओएमएस कैंडिडेट है, फर्स्ट नंबर पर है, एक सीट बता रही थी। अब ये अगर विजिट करेंगे तो इनको admission मिल जाएगा। इन केस अगर ये विजिट नहीं करते तो admission मिल जाएगा पर्णिका करनानी को, जिनका स्कोर है 119। सो लास्ट कट ऑफ क्या हो जाएगा, 119 हो जाएगा। गाइज एक बार कट ऑफ डिसाइड हो गया उसके बाद में admission नहीं है, ठीक है। सो जो डेट दी गई है आपको उसके बीच में ही जाकर admission लेना है। सो ओएमएस कैंडिडेट अब विजिट करना स्टार्ट कर दो अपने कॉलेजेस में और admission ले लो। अब यहाँ मेरिट लिस्ट में देखो गाइस, सीट तो एक, maharashtra स्टेट को लेकर 3, लेकिन कितने कैंडिडेट ने अप्लाई किया है, 1015 कैंडिडेट्स। अब उनके स्कोर्स भी यहाँ मेंशन है। सो जो भाई पहले विजिट करेगा कॉलेज उसको कंसिडर करेगा। सो भाई आप अगर मेरिट लिस्ट में हो, उठो और भागो और सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर जाओ, कॉलेज में admission ले लो, ठीक है। हम दूसरी कॉलेज देखते हैं। चलो भाई, पुणे यूनिवर्सिटी आईएलएस कॉलेज, ठीक है। शो मेरिट लिस्ट। अब यहाँ देखो हिमांशु का नाम यहाँ भी है, हिमांशु कुमार ओएमएस कैंडिडेट 125, यहाँ पर भी ये फर्स्ट प्लेस पर है। अब इनके ऊपर है, अगर ये जीएलसी विजिट करते हैं जीएलसी में भी admission हो जाएगा, और अगर आईएलएस विजिट करते हैं तो आईएलएस में भी admission होगा। और आईएलएस अगर विजिट नहीं किए ये, अगर इन्होंने जीएलसी में admission ले लिया तो श्रेया शुक्ला 119 इनको admission मिल जाएगा बीइंग ओएमएस कैंडिडेट, ठीक है। वैसे ही maharashtra स्टेट को भी लेकर most of the candidate admission ले चुके हैं, 108 इनका चांस बनता है अगर वहां सीट वैकेंट है।
तो ये वहाँ जाएँगे और सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, admission ले लेंगे। So guys institute wise merit list का मतलब यही है कि आप उस पर्टिकुलर कॉलेज की मेरिट लिस्ट में कौन से प्लेस पर हो। आपको क्या करना है, जैसे कि मैंने बताया कि वैकेंसी रिपोर्ट चेक करनी है। अब वैकेंसी रिपोर्ट अगर मैं चेक करूँ आईएलएस की, सो यहाँ अदर देन maharashtra को लेकर 5 सीट्स है, maharashtra स्टेट को लेकर 9 प्लस 2, ठीक है, 11 सीट्स, फीमेल को लेकर 2 सीट्स है, general male female both 9 seats है, सो टोटल 11 with respect to open category. So अब हम देखते हैं मेरिट लिस्ट को कैसे चेक करना है। सो ओएमएस के भाई 5 सीट वैकेंट है, तो 5, चलो 1 2 3 4 और ये 5। अब ये पाँचों अगर विजिट कर रहे हैं तो इनको admission मिलेगा। इन केस इन पाँचों में से कोई नहीं गया तो कोई बात नहीं, 6 टू 10 इनको admission मिलेगा। सो आपको क्या करना है, चांसेस कहाँ बनते हैं आपके, अगर आप 17 नंबर पर हो डू विजिट, अगर आप 28 नंबर पर हो डू विजिट, इवन आप 50 नंबर पर हो डू विजिट, क्योंकि गाइज हो सकता है एक कैंडिडेट ने 10 से 20 या फिर 50 कॉलेजेस के चॉइसेस दिए हो और 50 कॉलेज में उसका नाम आया हो, वो विजिट नहीं कर पाएगा, वो विजिट करेगा 2 या 4 कॉलेजेस जहाँ उसे उसके चांसेस लगते हैं। समझ लो कि भाई 5 सीट वैकेंट है तो कौन ट्राई करेगा यार, 10 वाले कैंडिडेट जाएँगे, बाकी के कैंडिडेट जाएँगे ही नहीं, वो सोचेंगे नहीं यार स्टार्टिंग के 5 जाकर admission ले लेंगे। हो सकता है कि स्टार्टिंग के 5 में से कुछ बंदे जाए ही ना और यहाँ से कोई बंदा जाए उसका admission हो सकता है। सो ऑल दोज कैंडिडेट, अगर वो कॉलेज आपके नियर बाय है आपको सबसे पहले विजिट करना है, ठीक है। अगर पहले विजिट करोगे तो कॉलेज आपको कंसिडर करेगा, कोई कैंडिडेट नहीं आ रहा है तो वो आपको admission देगा। मेरिट लिस्ट में नियर बाय हो तो आपको विजिट तो करना ही है क्योंकि admission लेना है, ठीक है। जैसे ये नियर बाय है, 4th प्लेस पर है, 5th प्लेस पर है, इवन 8 या 9 पर है, इनको विजिट करना है और admission लेना है। वैसे ही maharashtra कैंडिडेट क्या करेंगे, यहाँ आ जाएँगे maharashtra के लिस्ट पर, जैसे maharashtra type A first candidate open, ठीक है, तीसरा इनको admission मिल जाएगा 108। अब ये फीमेल कैंडिडेट, इनको वहाँ admission मिल जाएगा। उसके बाद और किसका चांस है, जैसे maharashtra टाइप बी 179 मेरिट लिस्ट में नंबर है, लेकिन maharashtra टाइप में ही सेकंड नंबर पर है, तो इनको भी admission मिलेगा, ठीक है, इनको भी मिल जाएगा। वैसे आपको विजिट करना है और अपना admission जो है वो कंफर्म कर लेना है। अगर आप नहीं विजिट करोगे तो भाई नेक्स्ट पर्सन उनको मिलेगा, ठीक है। सो पहले तो वैकेंसी चेक करनी है, मेरिट लिस्ट में देखो कौन से प्लेस पर हो और कॉलेज के लिए तैयारी कर लो। Okay, that's all from my side. जो भी आपके डाउट्स हैं कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर पूछे, ठीक है, मैं आपके सारे आंसर्स दूँगा। And yes guys, in case अगर आपको लग रहा है कि admission नहीं हो पा रहा है, try for the nearby colleges, और अगर लग रहा है कि टॉप कॉलेज टारगेट करना ही है, then guys join us at Dombivli, Ghatkopar and Dadar for offline preparations. And if you are pan-India students, you can interact live with us. Call on 9702405379. Don't forget to download our app to get the free resources and free mock, and follow us on Telegram, YouTube, Facebook and Instagram. That's all guys. All the best for your career. See you in the next video.